इस वक्त पूरी दुनिया में पुतिन के उस कारखाने की चर्चा हो रही है जिसे मौत वाली फाक्टरी कहा जा रहा है पुतिन ने इस फाक्टरी में अपने रक्षा मंत्री को बेजा और फिर ये विडियो पूरी दुनिया में वारल कर दिया गया बताया जा रहा है कि जलंस्की को F-16 फाइटर जेट मिलने से पहले पुतिन ने बहुत बड़ा चक्रवियू रचना शुरू कर दिया है स्क्रीन पर पहली बार रूस का सबसे खतरनाख हथियार ये हथियार कैसे तयार हो रहा है ये हथियार कितने बड़े पैमाने पर तयार हो रहा है ये सब देखकर पुतिन के दुश्मनों के होश ओड़ जाएंगे स्क्रीन पर पहली बार S-400 Air Defense System की फैक्टरी देखिए ये योक्रेन के युद्ध में सबसे बड़े हमले की तैयारी है कह सकते हैं कि ये नैथों के खिलाब सबसे बड़ी जंग के लिए रूस तैयार बैठा है स्क्रीन पर पहली बार देखिए S-400 की मिसाइल कैसे बन रही है एक तरफ लॉंचर और दूसरी तरफ मिसाइल इन तस्वीरों में बहुत मसाला है इन तस्वीरों को आप पुतिन की ताकप का सबसे बड़ा शोक है सकते हैं पुतिन के इस खुफिया फैक्टरी को देखकर अमेरिका के भी होश उड़ गए हैं बाइडन ने अपनी फैक्टरी से रिपोर्ट लेनी शुरू करती है बाइडन को भी यकीन नहीं आ रहा कि पुतिन की मिसाइल फैक्टरी में इतनी तेजी से काम चल रहा है इसकी बहुत बड़ी बज़ा है पुतिन ने अब जो मांगा है उन्हें मिला है पुतिन ने टैंक मांगा रूस की सेना को टैंक मिला पुतिन ने ड्रोन मांगा रूस की सेना को ड्रोन मिला पुतिन ने मिसाइल मांगी रूस की सेना को मिसाइल मिले इन हत्यारों के साथ पुतिन ने योग्रेन में बड़ा कहर मचाया है बड़े बड़े शहर आज रूस के मिसाइल हमलों के रूस टार्गेट बन रहे है और समीनी ओपरेशन के लिए भी जब पुतिन ने ज्यादा फॉच मांग गई तो रूस में वारन नई भरती शुरू हो गई पुतिन ने जो मांगा है पुतिन को वो मिला है जोक्रेन के युद्ध में धीरे धीरे ही सही लेकिन बूस ने पकड़ और मजबूत बनाई है पुतिन की तैयारी बहुत पुक्ता कहीं जा रही है अब पुतिन की हत्यार वाली फैक्टरी 24 इंटु 7 काम कर रही है जिसमें दिन रात ऐसे हत्यार तैयार हो रहे हैं जो रूस को वाल्ड वार लड़ने में भी मदद करेंगे ऐसा दावा पश्चिन देश की मीडिया का भी है क्योंकि अब पुतिन को जैलेंस्की की तरफ से खत्रा बहुत बड़ा है यो उक्रेन को F-16 मिलने जा रहा है तो दूसरी तरफ नैटो के फाइटर जेट भी रूस से लड़ने को तैयार है इसलिए दुश्मन के लड़ाकों विमानों को रोकने के लिए पुतिन ने बड़ी तैयारी शुरू कर दी है F-16 रूस के आस्मान में भटक कर भी ना आपाए इसके लिए पुतिन ने अपने रक्षा मंत्री शोईगू को नई जिम्मेदारी दी पुतिन ने सरगेई शोईगू को S-400 की फैक्टरी में भेज दिया शोईगू आए तो उनके एक तरफ S-400 के कैनिस्टर तयार हो रहे थे तो दूसरी तरफ उसकी एयर डिफेंस मैसाइल तयार हो रही थी इन तस्वीरों में बहुत जान है इन तस्वीरों में युद्ध का पूरा बजट समझा जा सकता है इन तस्वीरों में F-16 की मौत को भी देखा जा सकता है इसमें कोई शक नहीं कि अगर F-16 का सामना रूस के S-400 से हुआ तो वो हमला करने से पहले ही मारा जाएगा रूस का ये एयर डिफेंस सिस्टम दुनिया का सबसे बैतरी नहत्यार माना जाता है और भारत के अलाबा चीन समेथ कई देश इससे लेस हो चुके है S-400 के मिसाइल 400 किलोमेटर की रेंज दग F-16 को मार सकती है इसकी गैरंटी खुद पुतिन देते है इस सुबत ये मिसाइल फैक्टरी सिर्फ S-400 ही नहीं बलकि दो और तरह के एर डिफेंस भी तैयार कर रही है जिनकी तैनाती पहले से योगरेन की जमीन या कहीं की डॉन बास के आसपास है मारियू पुल में भी है और उन सभी जगों पर है जहां पर योगरेन के फाइटर जेट और जैलन्सकी के ड्रोन हमले के फिराग में रहते हैं यहां S-400 के अलावा S-300 और S-350 एर डिफेंस सिस्टम भी तैयार हो रहा है इसमें S-400 की रेंज 600 किलोमेटर से जादा है S-300 के आदुनिक वर्जन की रेंज 500 किलोमेटर है वहीं S-350 की रेंज 500 किलोमेटर तक है सरगेई शोईगों ने पुतिन को रेपोर्ट भेज दी है और इस फैक्ट्री को दिये गए और और डेडलाइन के बारे में भी बता दिया है इसी पर पुतिन की प्लानिंग निर्बर करती है इसी तैयारी को देखकर पुतिन अपने अगले हमले का दायरा सेट करेंगे पुतिन को इस बात का पूरा शक है कि खेर सौन में बांध पर हुए हमले के बाद जैलेंस्की एक बड़ी साजिश रच रहे है और वो जबाबी हमले के नाम पर मौस्को पर फिर से अटैक की तैयारी कर रहे है जैलेंस्की के फाइटर जेट से लेकर उनके ड्रोन को मौस्को तकाने से रोकनी की तैयारी कैसी है इसे समझने की ज़रूरत है रूस का बॉर्डर ही नहीं खास Capital City मौसको को बचाने के लिए बहुत ही पुगता Air Defense Zone बनाया गया है इसमें सबसे बारी सरकल को S-500 Air Defense System बचाता है जो विमान ही नहीं पर माडू बलेस्टिक मिसाइल को भी रोक सकता है इसके अंदर का दारा S-400 Air Defense System देखता है जो मिसाइलों के साथ स्टेल्थ फाइटर को भी ट्रैक करके मार गिरा सकता है इसके अंदर का दारा Book Air Defense System और पांच सिर S-1 देखते हैं ये दोनों Point Air Defense System है 2022 में युद्ध के बाद 2023 में पुतिन ने अपनी हथियार फैक्टरियों को दिन दूना राच चौगुना काम करने का आदेश दिया है और इसमें वो कामयाब भी हुए है पुतिन की हथियार फैक्टरी देखिए इसमें टैंक भी बन रहा है इसमें मिसाइले भी तैयार हो रही है इसमें ड्रोन भी बन रहे है और इसमें बम और गोला बारूत भी तैयार हो रहा है इस फैक्टरी में एक बड़े मिशन मोड पर काम चल रहा है पुतिन यहां जरा भी देरी नहीं चाहते पुतिन यहां हफ्ते के सातों दिन और दिन के 24 honor काम करवा रहे है पुतिन का दावा है कि रूस का हत्यारों वाला गोदाम हमेशा पूरी capacity के साथ भरा रहेगा पुतिन का कहना है कि वॉज को जो पसंद है वॉज जिस हत्यार से बेटर तरीके से लड़ सकती है उसे वही सप्लाई किया जाए इसलिए जब योकरेन के युद्ध में जैलन्स की नए नए हथियार दिखा रहे हैं तब पुतिन उन आधुनिक वेपन सिस्टम को बहुत ही तैयारी के साथ खत्म भी करते जा रहे हैं इसमें कोई शक नहीं कि जैलन्स की के लॉंग रेंज वाले हथियारों ने रूस को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया है रूस का रक्षा मंत्राले ऐसे उपरेशन के वीडियो भी जारी कर रहा है जिसमें योकरेन के लंबी दूरी के हथियारों को दबाख किया गया है इस ऑपरेशन में रूस ने सुखोई 25 फाइटर जेट के साथ कमो 52 भी इस्तेमाल किये हैं जिनके हवाई बंबारी में जैलन्स की के कई अट्टे उड़ गए हैं साथ में मल्टी बेरल रॉकेट लॉंचर से भी बारूद की बारिश की जा रही है इन हथियारों से ऐसे अट्टों को टार्गेट किया जा रहा है जहां पर जैलन्स की के लॉंग रेंज वाले वेपन सिस्टम रखे गए हैं पुतिन के सामने चैलेंज ये भी है कि वो अपने हथियारों की क्वालिटी से समझाथा ना करे अभी पुतिन की हथियार फैक्री की ज़्यादा डीटेल नहीं दी जा रहे लेकिन बाइडन की नजर इस पर है जैलन्स की को भी खबरे मिल रही है बाइडन से ज़्यादा नजर तो जुरब की है क्योंकि यहां का प्रोडक्शन रेट तै करेगा कि पुतिन का युद्ध कितने दिन चलेगा पुतिन इस रेट को 100% वाली गैरंटी से बरकरार रखना चाहते है हथियारों का प्रोडक्शन बढ़ा और असलहा तेसी से तयार हुआ तो पुतिन ज्यादा दिन तक युद्ध कर पाएंगे और फिर यूरोप पर भी चड़ाई मुम्किन है पुतिन जानते हैं कि हथियारों का प्रोडक्शन थमा और गोला बारूट कम तयार हुआ तो रूज का युद्ध और उनका नाटों के खिलाफ एजिंडा ओंधे मोग गिर जाएगा पुतिन को अपने हथियारों की फैक्टरी की पल पल की अपडेट चाहिए पुतिन की नजर फैक्टरी के उतबादन पर है पुतिन की नजर हथियारों की लॉंचेंग और उससे धर्राते यूपरेन के शैरों पर भी है पुतिन नहीं चाहेंगे कि उनका प्रोडक्शन रेट गिरे वो नहीं चाहेंगे कि हथियारों की फैक्टरी हामोश पड़े पुतिन नहीं चाहेंगे कि उक्रेन पर उनके हमलों के रफ़तार खने। पुतिन इस वक्त बहुत घुस्सेंगे।